नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। This is Chandramouli in front of you और आज का मुद्दा है थोड़ा गंभीर। फ्लड्स की बात करने हम लोग आज जा रहे हैं और वाकई में हम लोग ये भी देखेंगे कि फ्लड्स कैसे किस प्रकार से शायद हमारे पूरे ही व्यवस्था को भंग कर सकता है और बहुत परेशानी उत्पन्न कर सकता है। फिर से आप सभी का स्वागत है इस सेशन में। कुछ पॉइंटर्स जरूर लेके जाइएगा और कुछ बहुत लाइट तरीके से समझिएगा कि आखिर फ्लड्स वाकई में क्या होती हैं। आइए जल्दी से आपको कुछ सूचना दे देते हैं। पहली सूचना तो यह है, देखिए एजुकेटर्स कोशिश करते हैं आपको बेस्ट देने का, बेस्ट ले लीजिए, अप्लाई करिए और जल्दी से इस एग्जाम को क्रैक कर लीजिए। यही हमारी भी इच्छा है ताकि आप लोग कहीं जल्दी से फिर बढ़िया सा इस देश की सेवा में कार्यरत हो जाएं। बहुत अच्छा भी एक ऑफर चल रहा है, जिनका भी मन है सब्सक्रिप्शन लेने का, ये मौका है। आप सिंपल कोई भी सब्सक्रिप्शन चुन सकते हैं, आपको 20% ऑफ अभी मिल जाएगा। लास्ट कल का दिन बस बाकी है, जो मन बना रहे हैं, जो मन बना चुके हैं, जिनको मन बनाना बाकी है, देख लीजिए। आपको बहुत सारा कंटेंट यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से अब मिल रहा है। सीएमसी कोड का इस्तेमाल करके आप किसी को भी ले सकते हैं। आप देख सकते हैं 24 महीने का अगर आप आइकॉनिक लेते हैं, जिसमें सारी फैसिलिटीज आपको मिलती हैं, 95,000 का है। कंपेयर कर सकते हैं आप कहीं से भी। अगर आप प्लस सिर्फ लेते हैं 24 महीने का तो आपका बासठ हजार दो सौ बयासी रुपए का है। तो काफी अच्छा अभी ऑफर इसमें चल रहा है, आप देख सकते हैं। नीचे फॉर्म होगा, उस फॉर्म को आप भर सकते हैं। अगर आपको कोई भी ऐसी इंक्वायरी हो तुरंत आप फॉर्म भर दीजिए ताकि टीम आपको अप्रोच कर सके और आपसे बात कर सके। ये फिजिकल नोट्स जो मिल रहे थे अभी तक सबको, अब ये सिर्फ आइकॉनिक ऑफरिंग रह जाएगी, इस पे भी ध्यान दीजिएगा। तो जिनको लेना है सब्सक्रिप्शन अभी देख सकते हैं। गुड इवनिंग, जय हिंद, सभी का स्वागत है। सीएमसी कोड का इस्तेमाल करना ना भूलें। सीएससी एश्योर का मतलब है 2 साल या उसके ऊपर का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं, 1 year of extension you will get. तो जो कॉलेज गोइंग है, 2 साल अभी पढ़ना ही है और तीसरे साल के बाद आपको देना है, ये आपके लिए बहुत कारगर हो सकता है। CMC is my code. और ये टेलीग्राम चैनल है जिससे आप सब जुड़ चुके होंगे, नहीं जुड़े हैं तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। And this is my group, इससे भी आप जुड़ जाएं ताकि आपको अपडेट मिल सके कि कब क्या सेशन कहां पे हो रहा है। जल्दी से कुछ नई नई सूचनाएं भी आपके सामने आने वाली हैं, कुछ नए अवतार में बहुत चीज आपके सामने आने वाली है, उसके लिए भी आप तैयार रहिएगा। आइए चालू करते हैं आज का session with a very positive thing. और आज के पॉजिटिव थिंग में आपके लिए एक फूड फॉर थॉट है।
वैसे तो बहुत सारे श्लोक अभी तक हमने बोले, पर आज इस श्लोक से ज्यादा कुछ गुण हैं जो हमें संस्कृत के माध्यम से एक शिक्षक में देखने को मिलते हैं। आप भी हमारे शिक्षक हैं किसी ना किसी माध्यम से, और अगर आप हमें लेते होंगे थोड़ा बहुत तो हम आपको कुछ गुण बताना चाहेंगे। पहला है विद्वत्वम, दक्षता, शीलम, संक्रांति, अनुशीलम और सचेत प्रसन्नता। ये सात गुण हैं शिक्षक के। और अगर आपको किसी में भी ये दिखे कि वो सचेत भी है, वो प्रसन्न भी है, वो दक्ष भी है, वो आपके विद्वान या विद्वत्वम की भी अगर एक सीमा है तो वो भी अगर वो रखता है, ये सात गुण अगर आपको दिखते हैं तो तुरंत आप समझ जाएं कि आप सही दिशा में हैं और आपका जो पथ है वो वाकई में अच्छे से प्रदर्शित होगा। So we all have been looking for good people around us. लगभग हमारे पेरेंट्स में हमें ये सब देखने को मिलता है। पहले के जमाने में तो ये गुरुकुल शिष्य परंपरा बहुत अच्छे से चलती थी। आज के लिए ये सात गुण हैं जो आपके लिए बहुत कारगर हो सकते हैं। आइए, सभी का स्वागत है, चला जाए आगे। और नहीं नहीं, आप हमें मत देखिए, हम बहुत अभी इस मामले में छोटे हैं, आप शायद बहुत बड़े बड़े शिक्षक हैं, आप उनमें ढूंढ सकते हैं। और ये खैर हर इंसान में भी हो सकता है और वो बहुत अच्छे से सामने दिखाई दे सकता है। चालू करते हैं आज का session, और आज के session के लिए कुछ गंभीर न्यूज आइटम से ही चालू करना ज्यादा बेहतर रहेगा। न्यूज में चारों तरफ एक चीज बहुत अच्छे से दिख रही है कि बहुत ज्यादा फ्लड के रिस्क पे चल रही हैं, कई देश चल रहे हैं और नदियां चल रही हैं। सिर्फ भारत ही नहीं, भारत के आसपास भी अगर आप देखें तो वो देश भी पूरी तरह से लगभग आप देखेंगे तो कई बार न्यूज आ रही है कि लगभग the whole country is flooded. और इस बीच में हमें वापस से एक ख्याल आता है, हालांकि प्रश्न तो बाकी कंट्रीज का नहीं होगा, पर हमारे देश के लिए फ्लड क्या है, कैसे है, क्या रीजन हो सकते हैं, इसके ऊपर डिस्कस कर लेना चाहिए। न्यूज आइटम्स में आप सब कुछ देख सकते हैं, सब कुछ आप देख सकते हैं। इंडिया में भी आप देखेंगे कि हम लोग काफी ज्यादा डिस्कस कर चुके हैं। बेंगलुरु की न्यूज चल रही है, भोपाल का न्यूज आप सुन ही रहे होंगे, आसाम अरुणाचल प्रदेश आपसे छुपा है नहीं, लगभग उत्तर प्रदेश और बिहार में आप अभी भी अगर आप पता करना चाहें तो फ्लड का सिचुएशन पूरा बना हुआ है और गंगा और बाकी की नदियां पूरे उफान पे हैं अपनी। तो समझने की बात अब हमें यह मिलती है कि आखिर इतना कुछ चल रहा था तो एक बहुत अच्छा सा हमें एक कीवर्ड मिला कि क्या मॉनसून स्टीरॉइड पे है, क्या मॉनसून ने स्टीरॉइड ले लिया है। स्टीरॉइड का मतलब होता है, अगर आप सुने होंगे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का एक बहुत अच्छा वर्ड होता है स्टीरॉइड, जो आपके किसी भी दवाई का एफिकेसी बढ़ा देगा। मॉनसून तो आते थे पर इस बार सिर्फ आए नहीं है, आ ही चुके हैं, ठहर चुके हैं और वाकई में पूरी तरह अच्छे से बरसात कर रहे हैं। हाँ, वेरिएबिलिटी के कारण कुछ जगह बरसात नहीं हो रही होगी, otherwise the rainfalls are happening.
तो क्या मानसून एक स्टीरॉइड पे है? और अगर आप छोटी सी इमेज यहां पे देखना चाहेंगे, वैसे आपको इतना ज्यादा क्लियर नहीं हो रही होगी, हम आपको बता दें ये पाकिस्तान का एक छोटा सा भाग है जिसमें 2021 की एक तस्वीर है जो एक नदी बहती हुई आपको दिख रही है, और 2022 के कल परसों का ही ये इमेज है जिसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह से नदियां उफान पे हैं। The rivers have encroached upon to the land which were once dry and they are all flooding all the neighboring territories, आप देख सकते हैं। अब इससे अगला सवाल जो हमारे दिमाग में आता है, आप फिर से देख सकते हैं इस इमेज को, आप देख सकते हैं ये लगभग पाकिस्तान वाला पार्ट है, जो वो बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब प्रोविंस, ये सब आप देख सकते हैं। ये पूरा इंडिया का पार्ट है। इस तरफ इंदस नदी को पकड़े पकड़े आप चलेंगे तो आप देख सकते हैं कि लगभग इंदस नदी को पकड़े पकड़े सारे तरफ आप देखेंगे तो पूरा ही पानी चारों तरफ बहता हुआ हमें दिखता है। और ये सब वो रीजन है जो शायद पूरा फ्लड हो रहे हैं। इससे पहले हमें समझ लेना चाहिए कि आखिर फ्लड्स का मतलब है क्या। फ्लड्स को बाढ़ हम आज बहुत आसानी से कह देते हैं, पर हमें समझना होगा ये हमेशा से होते आया है। आपके सामने दो प्लेन है। प्लेन एरिया वो है जहां से नदी आपकी निकल रही है। एक प्लेन आप ये देख सकते हैं, एक प्लेन आप ये देख सकते हैं। कहा जाता है कि जब नदी अपने शायद उस चैनल कैपेसिटी के हिसाब से बह रही है तो लगभग नदी सिर्फ अपना पानी और सेडिमेंट लेके जहां उसको जाके मिलना है सागर में जाके मिल जाएगी। परंतु अगर इसी नदी का जो चैनल कैपेसिटी है वो कम हो, चैनल कैपेसिटी मतलब जितना सेडिमेंट और पानी कैरी करके जा सकता था इस चैनल में जो कि नदी जिसमें बह रही है, अगर इस चैनल की कैपेसिटी से बहुत ज्यादा मात्रा में पानी है तो ऑप्शन बचता नहीं है। ऑप्शन सिंपल यह है कि ये जितना फ्लड प्लेन आपको दिख रहा है इससे पूरा पानी फैल जाएगा, और इसी का नाम हम दे देते हैं कि बाढ़ आ गई। This is our बाढ़ that we all know. So this is the high water or high level of water that is overflowing, was perhaps flowing through the channel, but it is overflowing now due to certain circumstances here, and it is flowing much more than the capacity of the channel. तो फ्लड का रिश्ता सीधा सीधा अगर देखा जाए तो चैनल से है। अगर आप रिवर चैनल को समझ सकते हैं तो वो टेढ़ा मेढ़ा भी हो सकता है, मियांडर बना सकता है, सेडिमेंटेशन भी चल रहा होता है क्योंकि डिपोजिशन इस पूरे कोर्स में होगा। पर अगर पानी इसमें ज्यादा आ गया है और चैनल की कैपेसिटी कम है तो सिर्फ एक ही अब चीज हो सकती है, वो है फ्लडिंग।
तो आपके घरों तक जो पानी पहुंचता है, इसमें नदी की कोई गलती नहीं है। नदी में तो वाकई में फ्लड हर साल आती थी, पहले भी आती थी। आज आपने और हमने अपने घरों को वहां पे बना लिया है। आज आपने और हमने शायद उन पेड़ों को, उन पौधों को शायद वहां से हटा दिया है, जिसकी वजह से यहां पे अब पूरा हमें बाढ़ दिखती है और हम कहते हैं बाढ़ आ चुकी है। थोड़ा सा और डिस्कस करते हैं इसके बारे में और समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर हमारे न्यूज आइटम्स में क्या-क्या आ रहा था। हमारी नजर पड़ी एक बहुत ही अच्छा न्यूज़पेपर एजेंसी पे, जिसमें इंटरव्यू दिया जा रहा था। जैसे पाकिस्तान पूरा ही फ्लडेड है, वहां के किसी एक मिनिस्टर का इंटरव्यू आ रहा था। सुनिए आप भी, हम आपको सुनाना चाहेंगे। At least 33 million people have been affected by deadly flooding in Pakistan. 33 million people have been affected. थोड़ा सा और अगर आप आगे बढ़ेंगे तो समझना चाहेंगे, the rain has not stopped. The rain has not stopped. ये कंडीशन सिर्फ उनके यहां नहीं है, ये कंडीशन हमारे यहां भी है, पर फर्क बस इतना है कि हमने अपनी कंडीशन को मैनेज कर रखा है, वो अपनी कंडीशन को मैनेज कर नहीं पा रहे हैं। मैनेज करने के लिए आपको प्रिपेयर्ड रहना होगा, वो प्रिपेयर्ड नहीं थे। कहा जाता है कि 2010 में पाकिस्तान में सुपर फ्लड आया था या सुपर फ्लड वाली सिचुएशन बनी थी। कहा जाता है फिर से इस बार कि 2022 की जो फ्लड है वो 2010 की सुपर फ्लड से भी बहुत आगे निकल चुकी है और इसने बहुत लोगों को बेघर कर दिया है। खैर, हमारी सहानुभूति हमेशा होगी हमारे देश से, वहां तक एक पहुंचाया भी गया कि ठीक है, अगर आपको लगे कोई जरूरत हो तो हम लोग आपकी मदद करने को तैयार हैं। पाकिस्तान के ही एक मिनिस्टर ने यह कहा, देखिएगा, कि ये man made डिजास्टर है। और आज का मुद्दा भी लगभग यही है इस सेशन का कि क्या फ्लड्स वाकई में अब natural है या man made डिजास्टर है। फ्लड एक ज्योग्राफिकल इवेंट है जो होगा, उसको डिजास्टर में बदलने वाले हम हैं। फ्लड अपने natural कोर्स के साथ आएगा या आएगी फ्लड, पर हम उसको फ्रीक्वेंसी देने वाले या उसके इंटेंसिटी बढ़ाने वाले हम हैं। फ्लड का आना लगभग तय है हर साल, पर हम उसका एग्रेवेशन कर देते हैं। ये शायद हमारी जिम्मेदारी या हमने उसको किया है। साफ तरीके से निकल के आता है कि फ्लॉड डेवलपमेंट की वजह से यहां पे अर्बन और रूरल एरियाज में फ्लड आए। The monsoons have always been part of our folklore and poetry, बिल्कुल सही बात है, पर आज लोग उसी मानसून से भयभीत हैं, डर रहे हैं। The monsoons are making them having jitters in their body कि अब कब जाओगे।
कई बार तो यह भी देखने को मिला है, कई बार तो यह भी देखने को मिला, अगर आप समझेंगे कि मानसून लगभग 3 से 4 साइकिल में रेनफॉल करता था, इस बार 8 साइकिल ऑफ रेनफॉल हो चुका है, अभी भी हो रहा है। एक और मजे की बात अगर हम आपको बता दें तो ये बहुत अच्छा फैक्ट है, हालांकि हमें उम्मीद तो नहीं है कि यूपीएससी इसको पूछेगा, पर आपको पता हो शायद बहुत न्यूज़पेपर्स में कवर किया गया था। अगर आपको ग्लेशियर्स ढूंढने हैं तो पोल्स पे तो आपको बहुत अच्छे ग्लेशियर्स मिल जाते हैं, पोल के अतिरिक्त अगर आप कहीं ढूंढना चाहें तो आपको बताते हुए शायद ये हमें भी सरप्राइज हो रहा है कि 7253 ग्लेशियर्स हैं जो कि पाकिस्तान में हैं, और पाकिस्तान के पास जितने ग्लेशियर हैं कहा जाता है पोल के बाद सबसे ज्यादा वहीं पे है। अब इतने ग्लेशियर लेके बैठा है तो कुछ ना कुछ तो तैयारी करके रखनी पड़ेगी। दूसरा, अगर आप समझेंगे कि इतने ग्लेशियर्स तो हैं, पर इन ग्लेशियर्स का जो सबसे बड़ा इस समय परेशानी चल रही है कि ये सारे ही ग्लेशियर रिसीड कर रहे हैं, मेल्ट कर रहे हैं। समझिएगा, आपके पास ज्यादा ग्लेशियर्स तो थे, पर जब ये ग्लेशियर्स मेल्ट करेंगे तो क्या हालत होने वाली है आज हमें साफ तरीके से दिखता है। The glaciers are receding and these receding glaciers are causing the melt water to add up into the rivers and hence flooding. ये वही कारण है जो आप समझ सकते हैं कि आज इतनी बाढ़ का जो सिचुएशन बना हुआ है वो सिर्फ इसकी वजह से कि आपके पास ग्लेशियर्स तो थे पर आप तैयार नहीं थे। और दूसरी बात जो अब हम लोग आगे करने वाले हैं कि सिर्फ एक की जिम्मेदारी नहीं है ग्लेशियर्स को मेंटेन रखना, कुछ और भी होना चाहिए। ये एक फैक्ट है आपके लिए, इसको आप याद रख सकते हैं। वो आपको जब प्रश्न पूछेंगे तो आप भारत के लिए इमोशनल है इसलिए आप जवाब तो देंगे भारत का, पर याद रखिएगा बहुत न्यूज़पेपर्स में हमने देखा out of the poles if you are going, Pakistan has most of the glaciers. अगला तुरंत क्वेश्चन हमारे दिमाग में था कि क्या वाकई में ये सब natural है, जिसका जवाब मिनिस्टर साहब ने खुद दे दिया पाकिस्तान के कि सर देखिए natural ये नहीं है, ये इसलिए natural नहीं है कि हमारे फ्लॉड डेवलपमेंट रहे हैं। हमारा जो सबसे बढ़िया कीवर्ड अब हम आपको देने वाले हैं आपके एग्जाम के लिए भी वो है, वो है zero sum relationship with our natural environment. Zero sum relationship with our natural environment, that means forest, waterways, water bodies and ecosystems. इसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा, थोड़ा सा अपने आईआर, थोड़ा सा अपना इकोनॉमी और थोड़ा सा अपना लॉजिकल दिमाग लगाना पड़ेगा कि आखिर ये जीरो सम गेम है क्या। कहा जाता है कि जो डेवलपमेंट मॉडल चुना गया that has resulted in a competitive even zero sum relationship with our natural environments. आपको क्या लगता है ये जीरो सम का मतलब यहां पे क्या है? कोई समझा सकता है इस बात को कि जीरो सम का मतलब क्या है? हम लोग आईआर में भी यूज करते हैं, हम लोग सिक्योरिटी में भी यूज करते हैं। ये बहुत बढ़िया कीवर्ड है जो आपको याद हो जाना चाहिए। Zero sum game with the environment is something that the man is doing. What is this zero sum game? I want to know from you.
बताने को जो तैयार हो बता दें। One gains and the other losses, zero sum game. Zero sum आएगा कैसे? जीरो सम आएगा कैसे? Plus two minus two, plus one minus one, तभी जीरो होगा। मतलब आपको लगता होगा कि आपको फायदा हो रहा है, आपको लगता होगा कि आपको फायदा हो रहा है, पर किसी ना किसी को आप नुकसान पहुंचा रहे होंगे और वो नुकसान कहीं ना कहीं आपके फायदे को भी दबा देगा। This zero sum game that is happening with our natural environment, it is perhaps something that has resulted into natural environment, zero sum game. हम अपना फायदा देखते हैं और दूसरे का लॉस देखते हैं, पर इसमें आपको एक और चीज हम बता दें कि अंत में जाके लॉस हमारा ही होगा। आज जीरो सम गेम की इसलिए हम बात करते हैं क्योंकि हम अपना फायदा देखते हैं किसी और के नुकसान के लिए। हम अपना घर देखते हैं पेड़ हटा के, हम अपनी इंडस्ट्रीज देखते हैं वहां का वेजिटेशन हटा के, हम अपने एग्रीकल्चरल लैंड को देखते हैं वहां के फॉरेस्ट को क्लियर करके। पर अंत में जाके आप जब देखेंगे हम सब एक रिसीविंग एंड पे हैं और हमारे लिए सबके लिए बहुत बड़ा लॉस होगा। This is a zero sum relationship for now, which is going to convert into negative relationship very soon. And perhaps I will say it has already started to be negative sum game for all of us. आप समझ सकते हैं कि लोगों ने ग्रेविटी के खिलाफ भी काम करना चालू कर दिया। एक तो ग्रेविटी की खोज हुई, फोर्स का पता चला, लोगों ने ग्रेविटी के विपरीत जाके भी चैनल्स को खोल दिए। उन्होंने सोचा कि हम शायद हर चीज पे ओवरकम कर सकते हैं, we can also overcome gravity. Gravity को उल्टा कर दे, अलग ढाल बना दे, स्लोप को पलट दे। अंततः नतीजा यही होता है कि ग्रेविटी अपना फॉलो करेगी, and when it follows floods are going to result. खैर थोड़ा सा और आगे चलते हैं, यहां रुकते नहीं हैं और अब बात करते हैं जो हमारे पते की है और हमारे लिए है कि आखिर क्या कॉजेज हैं फ्लड्स के। फ्लड्स के कॉजेस को दो तौर पे आप डिवाइड कर सकते हैं, एक तो natural है और एक man made है। सबसे बड़ा natural कॉज है रेनफॉल। और यहां पे जो बात निकल के आ रही थी, अब तो लगभग वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन भी इस बात को कहने को तैयार है कि इस बार मॉनसून ने कुछ तो खा पी लिया है, इस बार मॉनसून ने कुछ तो खा पी लिया है। खैर आपको एक चीज और बता दें, अति का भला ना बोलना, अति की भली ना चूक।
मतलब अति किसी भी चीज की अच्छी नहीं, अति सर्वत्र वर्जयेत। हमारे पास मॉनसून को सपोर्ट करने वाला सिस्टम तैयार था। थोड़ा सा अगर हम आपको ज्योग्राफी में लेके चलें तो आप समझ सकते हैं। आपको अगर याद हो, कुछ दिन पहले ही एक सेशन हुआ था जिसमें हमने आपको कुछ चीजों के बारे में बताया था कि मॉनसून जब आएगा तो यह करण अर्जुन के साथ आ सकता है, और करण अर्जुन का मतलब यहां पे पॉजिटिव इंडियन ओशन डाइपोल हो सकता है, करण हो और अर्जुन है मेरा लानीना। तो मॉनसून आएगा पर इंडियन ओशन डाइपोल और लानीना के साथ अगर आएगा तो फिर और परेशानी है। और इस परेशानी का नतीजा शायद हम आज देख रहे हैं कि लानीना जाने का नाम नहीं ले रहा। करण अर्जुन तो आ चुके हैं, जाने का नाम नहीं ले रहे। लानीना दो बार तो आ चुका है। Third event of La Nina is still standing there. और अगर लानीना अभी भी बना हुआ है तो आप ये बात याद रखिएगा कि इस बार का हम शायद विहंगम दृश्य देख के परेशान तो हैं, अगली बार के लिए हमें और सचेत होना होगा। लानीना का कंडीशन लगभग नवंबर दिसंबर आते आते आपको पता चल जाएगा। अगर उस समय तक एल नीनो नहीं बनता है तो फिर से आपकी बरसात बहुत अच्छी होने वाली है। हालांकि हमारे लिए थोड़ा सा निगेटिव यह भी है कि जब एल नीनो वहां पे बन जाएगा तो शायद फिर हम परेशान हो जाएंगे कि ड्रॉट लाइक कंडीशंस ना बन जाएं। अब तो आपका ला नीना भी दो बार आके प्लस एक बार और आने के लिए खड़ा हुआ है वहां पे। नवंबर दिसंबर तक हम आपको अपडेट कर देंगे कि ला नीना आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसको आप कह सकते हैं फिर triple dip La Nina. Indian Ocean dipole भी लगा हुआ है और अरेबियन सी का जो पानी है वो गर्म होता हुआ दिखाई देता है। सारी रिपोर्ट्स कह रहे हैं कि अरेबियन सी में कुछ हलचल है, वो हलचल इस पानी को इतना गर्म कर रही है कि बे ऑफ बंगाल भी इससे रात में जाके पूछता है कि भाई आपका पानी कहां से ये इतना गर्म आ रहा है। Arabian Sea is becoming warmer every year and with a very high pace rate as compared to your Bay of Bengal. इन सब सिचुएशंस में एक बात तो तय है कि रेनफॉल ज्यादा ही होगी। थोड़ी देर में अभी आपको कुछ और भी चीजें क्लियर होंगी, धैर्य बनाए रखिएगा और उम्मीद है आपको ये बातें पता चल चुकी होंगी। ठीक है, आइए थोड़ा सा और आगे चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। अभी तक आपने देखा रेनफॉल एक रीजन है, अभी थोड़ी देर में हम आपको और भी बताएंगे कि इस रेनफॉल का और भी वजह क्या हो सकती है। चूंकि क्लाइमेट चेंज अब एक स्थापित फैक्ट है, it is an established fact now. Climate change के कारण पृथ्वी का टेम्परेचर तो बढ़ रहा है, द टेम्परेचर इज राइजिंग. हम पहले बात किया करते थे कि 1.5 डिग्री सेल्सियस तक कोशिश करेंगे रोकने की, अब तो हम 2 डिग्री तक भी अलाउ कर चुके हैं, 2 से ज्यादा नहीं बढ़ने देना है, अब इसकी कवायद चालू है। परंतु गर्मी इतनी हो चुकी है कि लगभग आपके ग्लेशियर्स मेल्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
आपका और भी एक दो रिसर्च अभी हम आपको दिखाएंगे, ये तो सिर्फ छोटा सा एक रिसर्च था जो कि हमारे हिंदू कुश माउंटेन्स के ग्लेशियर्स के ऊपर हुआ था, और वहां पे आपके जो ग्लेशियर्स मेल्ट कर रहे हैं उसका पानी जाएगा कहां? वो पानी नदी में जुड़ेगा। नदी की चैनल कैपेसिटी कम है, चैनल कैपेसिटी इसलिए कम है क्योंकि सेडिमेंटेशन हो रहा था साल दर साल। जब कैपेसिटी कम हो चुकी, पानी ज्यादा हो चुका है, तो सिर्फ एक ही चीज होगी, वो है फ्लड। और यही फ्लड आपके चारों तरफ इस समय दिखाई दे रही है। तो उन एरियाज में फॉर एग्जाम्पल अब ब्रह्मपुत्रा रिवर की बात कर लीजिए और ब्रह्मपुत्रा को जोड़ने वाली कुछ नदियों की बात कर लीजिए जिनका बहाव, they have got glaciers at their head and these are melting, plus पानी भी बरस रहा है, मेल्ट वाटर भी है, ये पानी जाएगा कहां? चैनल का कैपेसिटी था इतना, पानी जा रहा है इतना, फ्लड होगा ही होगा। इसके जिम्मेदारी शायद हम लोग को भी लेनी होगी, क्योंकि क्लाइमेट चेंज राइनोसेरोस ने नहीं किया, क्लाइमेट चेंज हमने किया है। अब आज उन पे आई हुई है क्योंकि because they are being flooded, they are being drained away because of such humongous floods. पर शायद हम इस बात की गंभीरता को अभी भी नहीं समझ पाते हैं। जब हम अपने घरों में बड़ी बिल्डिंग्स में रहते हैं तो हमें लगता भी होगा कि फ्लड तो नीचे आई है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। ये फर्क नहीं पड़ते वाला कल्चर शायद भारत में बहुत तेजी से फैल चुका है। जब तक हम और आप इसके लिए खड़े नहीं होंगे कि आपको फर्क पड़ना चाहिए, वो कहीं भी ये आग, ये आग जलनी चाहिए, फर्क पड़ना चाहिए। और हम और आप तो जब यूपीएससी से इतना जुड़े हुए हैं तो आप में तो जरूर फर्क पड़ना चाहिए। आइए, changes in river systems and large catchment areas. हमने अपने रिवर सिस्टम्स में चेंज तो किए ही हैं, पर नेचुरली भी रिवर सिस्टम चेंज होते हैं। सबसे बढ़िया एग्जांपल रिवर कोसी का है। लाख कोशिश कर लें, रिवर कोसी के फ्लो के सामने हमारे जितने man made स्ट्रक्चर्स हैं सब फेल होते नजर आते हैं, और यहां पे फिर से बाढ़ वाली सिचुएशन बनी रहती है। थोड़ा सा और आगे आप बढ़ेंगे, सेडिमेंटेशन के कारण चोक हो जाते हैं चैनल कई बार। आपने सुना होगा मियांडर्स का अगला जो स्टेज है वो है ऑक्सबो लेक। वो बनता क्यों है? सेडिमेंटेशन। बात करेंगे अभी, बात कर लेंगे, ठीक है। तो सेडिमेंटेशन या फिर सिल्टिंग जो हो जाती है रिवर बेड के कारण, उसकी वजह से चैनल कैपेसिटी कम हो गई। अगर चैनल कैपेसिटी कम हो गई तो शायद हम लोगों ने अपना डिस्कशन इसी से चालू किया कि पानी ज्यादा, चैनल कैपेसिटी कम, मतलब फ्लड, मतलब flood. Transgression of sea at the occasion of tropical cyclone. Flood सिर्फ एक तरीके का नहीं होता। फ्लड को अगर हम तीन भागों में बांटे आज आपके सामने, तो शायद आप भी इस बात से समर्थन या समर्थक होंगे इस बात के। Floods can be said to be as flash floods. दूसरा आप लिख सकते हैं the river floods, and the third one could be your coastal floods.
Third one is your coastal floods. Coastal floods तीन भागों में आप डिवाइड कर सकते हैं। अच्छा ठीक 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 ठीक, आ, जो भी आप लिख रहे हैं I am new, हम मान लिए, पूरे अच्छे से मान लिए कि आप नए हैं। अब आप पुराने हो चुके हैं, आप इतनी बार लिख चुके हैं, अब आप पुराने हो चुके हैं, अब कृपया करके ना लिखें क्योंकि ध्यान फिर उधर ही जाएगा। ठीक है, अब आप पुराने हो चुके हैं, we all are accepting you, अब आप पुराने हो चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से रहिए, पढ़ाई करिए, ठीक है। So three perhaps are the types of floods. एक तो फ्लैश फ्लड है। फ्लैश फ्लड का कुछ अता पता होता नहीं, कहीं बादल फट जाए that is cloud bursting, कहीं पे अचानक से ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट हो जाए जिसको हम लोग पढ़ेंगे आगे भी, ये सब फ्लैश फ्लड बन जाता है जो बहुत तेजी से, बहुत तेज इंटेंसिटी के साथ आता है। रिवर फ्लड्स की अगर आप बात करेंगे तो हम समझ सकते हैं कि rainfall plus the melt of water, river floods and coastal floods भी होते हैं जब साइक्लोन या ऐसी कोई भी विपत्ति जब आती है, कोई भी ऐसा जब इवेंट आपके कोस्टल एरियाज में आता है तो वाटर सर्ज करता है अंदर की तरफ। These are called as water surging. Surging का मतलब होता है वाटर अभी तक चुपचाप था, साइक्लोन आ रहा है, जब साइक्लोन आ रहा होगा तो ये वाटर भी परेशान करेगा, विंड्स चल रही होंगी, पानी आपका ऊपर तक आएगा। This is called as water surges, water surging. थोड़ा सा और आगे देखते हैं कि क्या हो सकती हैं चीजें। Tsunami in coastal areas and landslides in the course of rivers. ठीक है, फ्लड्स का कारण तो सुनामी भी है। कोस्टल एरियाज में हमने देख रखा है कैसे जब कोई भी लैंडस्लाइड होगा, अर्थक्वेक होगा, वोल्केनिक इरप्शन होगा, तो एक सीधा सिग्नल भेजा जाता है सुनामी वार्निंग का। ये सुनामी वार्निंग का मतलब ही है कि शायद सुनामी आ सकती है और आपके कोस्टल एरियाज को फ्लड कर सकती है। ये तो हमने देख लिया अपने natural कॉजेस जिसको आप याद भी रख सकते हैं, पर इससे कहीं ज्यादा गंभीर है हमारे man made रीजंस, जिसमें सबसे पहला रीजन है डिफॉरेस्टेशन। अब आप समझ सकते हैं कि डिफॉरेस्टेशन सिर्फ हवा में बात नहीं होती। Deforestation is perhaps cutting down with root of these trees, and since these trees are the natural defence, समझिएगा कि जब पानी का बहाव आपकी तरफ आ रहा हो और यहां पे बहुत डेंस फॉरेस्ट हो, आप फिर भी बच जाएंगे। हमने चूंकि इन फॉरेस्ट को हटा ही दिया जो आज तक हमारे लिए natural डिफेंस थे, अब आप समझ सकते हैं कि आपके लगभग डिफॉरेस्टेशन की वजह से क्या हो सकता है। ये तो सिर्फ हम उस एरिया की बात कर रहे हैं जहां पे आपको लगता होगा कि फॉरेस्ट कोस्टल एरिया की अगर सर बात कर रहे हो तो आपको लग रहा होगा, बट अगर आपको एक क्लियर सी बात बताएं, सिंपल सी, अगर फॉरेस्ट है कहीं पे, कहीं पे भी वेजिटेशन है, मतलब मिट्टी है, मिट्टी के पास एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी है। एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी का मतलब है कि आपके पास जो पानी एक्सेस भी आ रहा है उसको सोखा जा सकता है, it can be absorbed. And the same thing is happening here. ये जो फॉरेस्ट है ये सिर्फ आपके ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड के चेन में नहीं है, ये फॉरेस्ट लाइफलाइन है, क्योंकि बहुत चीजों से हमें बचा सकते हैं, क्योंकि फ्लड एक छोटा सा एग्जांपल है। इनके एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी इतनी होती है कि शायद ये आपका लगभग सारा पानी अंदर सोखने की कोशिश कर सकते हैं अपनी कैपेसिटी के हिसाब से। अगर कैपेसिटी नहीं है तो फिर तो खैर कोई दिक्कत ही नहीं है। Unscientific use of land utilization, land use policy कभी हम लोग पढ़ेंगे तब आप समझिएगा। हमने शायद बहुत अच्छे से लैंड यूज को डिफाइन करने की कोशिश की थी, पर ना जाने किस प्रकार से वो लोगों तक पहुंचा है कि लैंड यूज उस प्रकार से नहीं हो पा रहा है जिस प्रकार से हम उसको करना चाहते हैं। लैंड यूज पॉलिसी का मतलब है जिस लैंड पे जो चीज सूटेबल हो वहां पे वही करना चाहिए। अगर यहां पे एग्रीकल्चर सूटेबल है तो एग्रीकल्चर हो, अगर आपको लगता है यहां पे नॉन एग्रीकल्चरल वर्क होना चाहिए तो आप यहां घर बना लीजिए, फैक्ट्री बना लीजिए। पर हमने क्या किया, हमने अपने लैंड यूज सिस्टम को ही फॉल्ट कर दिया। जहां पे हमें दिखता था कि बढ़िया यहां पे फॉरेस्ट रहना चाहिए, वहां हमने अपने होटल बना दिए। जहां पे हमें दिखता था कि एग्रीकल्चर होना चाहिए, वहां पे हमने अपने थ्री, फोर, टेन स्टोरी बिल्डिंग बना दिए। और जहां पे हमें लगता था कि शायद यहां पे घर होने चाहिए थे, उसको हमने छोड़ दिया बैरन की तरह। और यह परेशानी आज नहीं तो बाद में हम सबको समझ में आएगी कि लैंड यूज पॉलिसी हमारे साथ थी, हमारे हाथ में थी, पर हमने इसका फायदा उठा नहीं पाया। आगे देखते हैं इंक्रीज्ड अर्बनाइजेशन। खैर जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज हुआ, एक बात तो तय है कि आपको जगह चाहिए, डिमांड मीट करने के लिए फैक्ट्रीज का सेटअप चाहिए, आपको हॉस्पिटल्स चाहिए, आपको घर चाहिए, जिसके लिए हमें एक ही दिखा कि जहां पे घर नहीं बने हो उस एरिया में चल के इंक्रोच करो और वहां पे चल के आराम से अपना घर बनाओ। हमने ये देखना भी नहीं चाहा कि क्या उस एरिया में घर बनने के लिए फ्लड प्रोन जोनिंग का जो मैप होता है, क्या उस मैप में कोई भी ऐसा इंडिकेशन है जो बोलता है कि यहां पे घर मत बनाओ। अगर ऐसा है, हमने नहीं देखा है, घर बना लिया है, तो फ्लड तो आएगा ही आएगा। फिर फ्लड हमारे लिए natural नहीं है, man made है।
अब आप थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो आप समझ सकते हैं कि जिन जिन एरियाज में इंक्रोचमेंट हुआ है उन उन एरियाज को चुन के देखिए आप एक बार कि वहां पे आखिर क्यों फ्लड वाली सिचुएशन बनती है। पानी का चैनल कम होगा, देखिए आप खुद देखिएगा, जहां इंक्रीज अर्बनाइजेशन होगा उस इंक्रीज अर्बनाइजेशन का सबसे बड़ा जो आपको फैक्टर दिखेगा कि चैनल कैपेसिटी आपने कम कर दी, आपने चैनल कैपेसिटी कम कर दी। कम क्यों कर दी? आज नदी शायद ऐसे बह रही थी, आपने सोचा यही तो इसका फ्लो है, चलते हैं यहां अपना घर बना लेते हैं। आपने अपने भी जितने सीवेज थे या जो भी प्लांट्स लगाए थे आप सब यहीं पे ड्रॉप करने लगे, and because of that the sediments are clogging these channels, और ये चैनल धीरे धीरे भरता जा रहा है। जब पीछे का पानी आगे तक आएगा तो इसको जगह ही नहीं मिलेगी, ये पानी पहले आपके घर पे आएगा, बोलेगा कि क्यों चैनल बंद किया। चैनल बंद आपने सोच समझ के किया ही नहीं, आपको तो घर बनाना था, आपको हॉस्पिटल बनाने थे, आपको इंडस्ट्री लगाना था। अब इंडस्ट्री का कौन सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगाने जाए, कौन एफ्लुएंट मैनेजमेंट करने जाए, आपने सोचा नदी में डाल दो, नदी में डालते ही आपको दिख जाएगा आज नहीं तो दस साल बाद कि नदी में फ्लड आएगी और आपके फैक्ट्री में आके पूछेगी सवाल कि क्यों किया ऐसा काम। समझ रहे हैं? दूसरा आपको छोटा सा हिंट देना चाहेंगे, बहुत ज्यादा इमोशनल इसमें हम भी नहीं है और आप भी मत होइएगा, ना ही इसको अन्यथा लीजिएगा। नदियों को नेचुरली अगर हम छोड़ते हैं तो शायद वो बेहतरीन रहती हैं। हम जब नदियों को अपने हिसाब से डाइवर्ट करने लगते हैं चैनल खोद खोद के, वो शायद हमारी सोच और समझ से बहुत परे हो सकता है। लगभग आपको एक केस स्टडी देते हैं वाराणसी का। वाराणसी में नदी गंगा मियांडर बनाते हुए बहती है। जब वो मियांडर बनाती है तो एक तरफ से सेडिमेंट्स को काटती है और लगभग उसके विपरीत ऑपोजिट साइड पे इट डिपॉजिट्स। कोशिश की गई कि हम गंगा का एक छोटा वर्जन बनाएंगे, जहां सेडिमेंटेशन हो रहा है वहां से बहाएंगे। आ गई बाढ़ और सब कुछ लेके चली गई, चैनल का चैनल करोड़ों रुपए नुकसान करा गया और कुछ भी नहीं हो पाया। सो इसका साफ साफ अर्थ है, आप चैनल डाइवर्जन और नदियों को जितना रोकने की कोशिश करेंगे उतना ही वो हमारे लिए शायद परेशानी कर सकती है। हो सकता है एक साल में आपको पता नहीं चलेगा, पर जब तक पता चलेगा उसका आप साफ तरीके से देख सकते हैं, that will be a disastrous thing. थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, अब आपसे एक दो सवाल हम पूछ लें। ये तो तीन फैक्टर बस हैं, आपके हिसाब से और क्या फैक्टर हैं जो कि man made है, एंथ्रोपोजेनिक है, आपके हिसाब से ऐसे क्या और फैक्टर्स हो सकते हैं? बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा, माइनिंग करने से भी होगा, बिल्कुल सही बात है।
माइनिंग करने की वजह से कहां किस एरिया में आप माइनिंग कर रहे हैं उसकी वजह से लैंडस्लाइड भी हो सकता है, उसकी वजह से रुकाव भी हो सकता है। आपने अपना माइनिंग तो कर लिया और आपने अपनी मिट्टी को कहीं सेडिमेंट को ड्रॉप कर दिया, इसकी वजह से भी होगा। देखिए, डैम्स कंस्ट्रक्शन या डैम का बनाना कई बार तो फ्लड के रोकने के लिए ही किया जाता है, पर अगर आप उस इंफ्रास्ट्रक्चर को समझ नहीं पाए, फिजिबिलिटी रिपोर्ट आप पढ़ नहीं पाए, बिना उसके अगर आप डैम बना रहे हैं तो वो शायद फ्लड का कारण बन सकता है। अर्बनाइजेशन के तहत आप एक और बात कर सकते हैं, वो है आपका मेटल्ड रोड्स। मेटल्ड रोड्स जमाने में पहले अगर आप देखने जाएं तो आपको पता होगा कि ये हमारा रेन ड्रॉप ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है। ये जब रेन ड्रॉप नीचे की तरफ आता था तो लगभग माना जाता था कि ये मेटल रोड ना होने की वजह से सीप इन कर सकता है, मिट्टी के कारण सीप इन कर सकता है। चूंकि आज ये मेटल रोड यहां पे हो चुका है तो यहां पे एंट्री करना मना हो गया है पानी का। अब ये पानी जाएगा कहां? सड़कों पर, घरों में। तो जब आपने उसका नीचे से सीपना या उसका नीचे सोखना बंद कर दिया तो अब वो जाए कहां? वो फैलता है आपके सड़कों पर। और यही है हमारे फ्लड का रीजन, ये हमने बनाया है, ये हमने बनाया है। समझ रहे हैं आप? ठीक है, समझ गए आप लोग? आइए थोड़ी सी और बातें करते हैं और आपको कुछ बढ़िया चीज दिखाते हैं। वापस से ज्योग्राफी में आपको लेके चलते हैं और आपको कुछ रीजंस दिखाते हैं। आप में से कुछ लोग इस बात से सहमत होंगे और कुछ लोग हमारे बोलने के बाद सहमत हो जाएंगे कि क्लाइमेट चेंज फ्लड को इंड्यूस कर रहा है। जितना ज्यादा क्लाइमेट चेंज हो रहा है उतना ज्यादा फ्लड्स के इंसिडेंसेस बढ़ेंगे। कैसे, आइए देखते हैं। सबसे पहला आपको तरीका हम बता दें, जैसे ही हवाएं गर्म होंगी, as soon as the air gets warmer, why climate change? Warmer air has more capacity to absorb the moisture, more evaporation, more condensation, more precipitation. तो क्लाइमेट चेंज नेचुरली आपकी चीजों को बदलने वाला है, क्योंकि वाटर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी बढ़ने वाली है। ज्यादा पानी मतलब एटमॉस्फेयर का पानी लेवल बढ़ेगा, और जब कंडेंसेशन प्रेसिपिटेशन होगा तब आप बोलेंगे कि इतना इंटेंस क्यों बरसते हो। दूसरी अगर बात करें आपने ओशंस का भी टेम्परेचर चेंज कर दिया है। Ocean waters are also warming up. अब ओशन वाटर जब गर्म होगा तो वो तैयार बैठा है इवेपोरेट होने के लिए, इवेपोरेट होके सीधे ऊपर गया, आपका दूसरा मोड तैयार है पानी बरसने का। मतलब मॉइस्चर ओशन से भी नॉन स्टॉप, एटमॉस्फेयर में भी एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी अच्छा, बादल अच्छे बनेंगे, बरसात अच्छी होगी। तो लगभग हमने लगभग सारे ज्योग्राफिकल फैक्टर्स को बिल्कुल झकझोर के रख दिया है और इस क्लाइमेट चेंज के कारण ये सब हो रहा है। So you'll have to pay attention when I say about the climate induced thing. थोड़ा सा और आगे चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। एक छोटी सी रिसर्च है जिसको आप देखें, after recent flooding in the river Elbe and other rivers in eastern Germany, studies estimated that flooding was 9 times more likely to be triggered by global climate change. ये आप केस स्टडी अपने एग्जाम में यूज कर सकते हैं। एक रिसर्च किया गया जर्मनी में रिवर एल्बे और कुछ और नदियों पे, और दिखा कि flooding was 9 times more likely to happen by global climate change. Floods are complicated, but not only because of the changes in weather patterns, it is also due to the position or location of infrastructure, its designs and the material used to enhance resilience levels. हो सकता है आपने अपने स्ट्रक्चर्स तैयार किए हो फ्लड से बचने के लिए, पर हो सकता है फ्लड का इतना ज्यादा पावर हो कि आपके इंफ्रास्ट्रक्चर को भी बहा के ले जाए। बिल्कुल ये जर्मनी की ही बात की जा रही है, वहां भी बहुत डिजास्टर्स आपके फ्लड आए थे। ठीक है, बिल्कुल सही बात है, नचिकेता जी ने बिल्कुल एक सही बात की है। अभी इसके ऊपर हम लोग तुरंत चर्चा कर लेंगे थोड़ी देर में। आइए कुछ आपको भारत के ऊपर एक दो पॉइंट्स और बता देते हैं। कहा जाता है कि floods are the most lethal of natural disasters in India. लगभग 1980 और 2017 के बीच में आप देखेंगे 235 फ्लड हमें टोटल नंबर ऑफ दिखती हैं, जो कि शायद सिर्फ रिपोर्टेड है, which led to 126286 deaths, जो कि वाकई में एक गंभीरता का विषय है, and affected 1.93 billion people. I must tell you there is perhaps a paradox, और वो पैराडॉक्स ये है कि फ्लड्स का डिस्प्रपोर्शनेट इंपैक्ट है। जो कंट्रीज फ्लड्स को लाने में सहयोग कर रही हैं इनडायरेक्टली, क्योंकि वो क्लाइमेट चेंज को बढ़ावा दे रही हैं, दे चुकी हैं, उन कंट्रीज को बहुत कष्ट नहीं होगा जब तक कि वो, आपको पता होगा यूएस में भी फ्लड आया था, बहुत न्यूज में कवर हुआ था, अब तो वो भी नहीं बचेंगे, पर उन्होंने आज तक इस बात को सुना नहीं। क्लाइमेट चेंज उनके हिसाब से एक जोक था। आज जब उनको दिखता है कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, अब वो परेशान होना चालू हुए हैं। तब जर्मनी आज बात करता है लगभग आपके रिन्यूएबल एनर्जी की। यूएस तो अभी सुधरने में कुछ समय लगेगा, पर सुधरेगा जरूर।
पर जहां पे ज्यादा पॉपुलेशन है, अभी तक तो हमने अपने आप को डेवलपमेंट रेस में चालू किया है, अभी तक तो हमने अपने आप को, हमारा इंजन तो बस अभी चालू हुआ है और हमने देखने लगा कि हमारे यहां तो सारे फ्लड्स फ्लड्स आके बैठे हैं। इसका मतलब है डिसप्रोपोर्शनेट इंपैक्ट वही होगा जो लोग अब चालू किए हैं और जिनके पास पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। आइलैंड कंट्रीज को तो पता ही नहीं था कि वो हैं क्यों, वो तो मर्सी पे हैं आपके सी लेवल के। जैसे जैसे सी लेवल का टेम्परेचर बढ़ेगा, थर्मल एक्सपेंशन के कारण पानी ऊपर आएगा और आइलैंड्स आपके सबमर्ज हो जाएंगे। तो वो पूछते होंगे कई बार कि मैं हूं ही क्यों। हालांकि ये हमारा दायित्व तो है कि हम उनकी आवाज को यूएन तक लेके जाएं। इसीलिए लगभग सारे आइलैंड कंट्रीज को आप देख लीजिए इंडिया के समर्थन में खड़े रहते हैं, क्योंकि इंडिया उनकी बात रखता है यूएन के पटल पर जाके। The economic losses due to floods stood at 58.7 billion dollars. 58.7 billion dollars. समझ सकते हैं आप, जिसको हम इन्वेस्ट कर सकते थे, इंफ्रास्ट्रक्चर बना सकते थे, उसने शायद हमारे नीजर्क रिएक्शन के कारण 58.7 बिलियन डॉलर हमारा कहीं पे लगवा दिया। Floods in India are also the costliest among the disasters, accounting for 68% of the economic losses caused by all disasters. तो कॉस्टलीएस्ट भी है, मोस्ट डिजास्ट्रस भी है, ये है हमारे भारत के फ्लड, जिसका रीजन अभी हमने देखा है। थोड़ा सा और हम एक कुछ दिखाना चाहेंगे आपके, आपको दिखाना चाहेंगे। आइए, 1980 में राष्ट्रीय बाढ़ आयोग, नेशनल कमीशन ऑन फ्लड्स आता है और एसेस करता है कि फ्लड प्रोन एरिया भारत में 40 मिलियन हेक्टेयर्स है, which is equivalent to somewhere around 12% of the, of the total area of the country. बोलता है 40 मिलियन हेक्टेयर है आपके पास, अब चिंता मत करो, 12 ही परसेंट है। एक वर्किंग ग्रुप बनाया जाता है on the flood control programme setup by the planning commission, और ये बताते हैं टेंथ फाइव ईयर प्लान के लिए कि लगभग अब ये 45 मिलियन हेक्टेयर हो चुकी है। About 80% of this area, that is 32 million hectare, could be provided with a reasonable degree of protection. आपको छोटा सा एनालिसिस हम यहां पे दे दें। राष्ट्रीय बाढ़ आयोग प्लानिंग कमीशन द्वारा गठित ये कमेटी अपने सिर्फ फ्लड को रिवर से जोड़कर देख रही थी। इन्होंने नजरअंदाज कर दिया कि वाकई में फ्लड कहां और कैसे आ सकता है। आपके सामने एक मैप है और इस मैप में आप एक चीज देखने का कोशिश करें, इसमें साफ तरीके से येलो वाला पोर्शन आपको दिखेगा, जो कि आप समझ सकते हैं कि शायद फ्लड प्रोन एरियाज दिखाया गया है, येलो वाला एरिया।
अब आप अपने थोड़े से यूपीएससी दिमाग को टटोलिए और पूछिए अपने आप से कि जब एक कमीशन बनाया जा रहा था 1980 में और जब आज टेंथ फाइव ईयर प्लान के एंड पे एक कमेटी थी जिसने बताया कि सिर्फ 40 मिलियन हेक्टेयर ही आपके फ्लड के प्रोन है, तो आप कितना सहमत होंगे इस बात से? Gone are those days when the floods were only associated with rivers. Today floods have greater ramifications and greater definition. आपने फ्लड्स को सिर्फ नदी से जोड़ के नहीं देखना है, आज फ्लड्स का दायरा बढ़ चुका है, वो सिर्फ नदियों में नहीं है। फ्लड्स का जिम्मेदारी आपके रेनफॉल पैटर्न पे भी है और लगभग आप देखेंगे तो इंफ्रास्ट्रक्चरल डेफिसिट्स के कारण फ्लड्स अब लगभग आप देखेंगे रियलिटी है आपके पूरे उस एरिया में जहां अर्बनाइजेशन का कंसंट्रेशन बढ़ चुका है। इन्होंने महाराष्ट्र में बिल्कुल नहीं बोला फ्लड प्रोन एरिया है, आपको बता दें ये वही एरिया है जो हर साल परेशान होता है। आप देखेंगे कि तमिलनाडु को भी व्हाइट छोड़ा हुआ है, अरे ये वही एरिया है जहां फ्लड होती है। आप देखेंगे बेंगलुरु में कोई बात ही नहीं कर रहे, अरे वही एरिया है जहां फ्लड चल रहा है। आप देखेंगे इस पूरे एरिया में यहां पे भी फ्लड का माहौल बना हुआ है। मध्य प्रदेश आप भोपाल पहुंच जाइए और आप पूछ लीजिए कि फ्लड आई है कि नहीं आई है। मतलब हमारे कमीशंस शायद एक, एक ही एंगल को देख के ये जजमेंट दे देते हैं कि देखो यही है flood prone area. 40 million hectares is a misnomer in the name of flood prone areas. और ये चीज आपको लिखनी होगी मेंस एग्जामिनेशन की। सबसे बड़ा रिफॉर्म तो ये है कि अपने इन चीजों को पहले पहचानिए, रियलाइज करिए। अगर आपने रियलाइज ही नहीं किया कि आपके पास फ्लड प्रोन एरिया है तो आखिर आप प्लानिंग करेंगे भी कैसे, पॉलिसी लाएंगे भी कैसे? क्योंकि पॉलिसी वर्क करेगी फ्लड प्रोन एरिया में। यहां का डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बोल देंगे कि सर हमारे यहां तो फ्लड प्रोन एरिया है ही नहीं, तो हम कैसे अप्लाई करें। सब कुछ चालू होता है सिर्फ एक प्लानिंग से, और अगर वही फॉल्टी है तो फ्लड्स तो ऐसे ही आएंगी। और साल दर साल जो फ्लड्स आती हैं उसका रीजन आखिर है क्या? उसका रीजन सबसे बड़ा यही है कि आपने प्रॉपर असेसमेंट किया ही नहीं है फ्लडिंग का, आपने अर्बनाइजेशन को लिया ही नहीं फैक्टर, आपने सोचा ही नहीं फ्लैश फ्लड्स भी हो सकती हैं, आपने ये सोचा ही नहीं कि डिफॉरेस्टेशन भी एक रिजल्ट है, आपने ये सोचा ही नहीं कि जो पानी ऊपर से नीचे की तरफ बहेगा या आपने अपर प्लेन एरिया से लोअर की तरफ बहेगा तो वो किस प्रकार से बह सकता है, ये आपने सोचा ही नहीं। A proper reassessment is needed and there must be a commission equipped with such talents which can understand what is the real dynamic situation today. और जब तक ये नहीं होगा आपके फ्लड प्रोन एरियाज, जब तक आप असेसमेंट नहीं करेंगे ठीक से, तब तक आप उसके ऊपर पॉलिसी नहीं बना सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम लोग शायद आज बात करते हैं अर्बन फ्लड्स की, जिसको लिखने में और हमें बताने में जरा सा भी संकोच नहीं है कि हाँ अर्बन फ्लड्स एक रियलिटी है। हमने अपने ड्रेनेज नेटवर्क को फॉल्टी बना रखा है। जब भी बरसात का सीजन आएगा, although with best of my confidence with the Nagar Nigams and other bodies, I have full confidence in them, with the best intention I am saying, वो कोशिश भी करते होंगे सफाई करने का, येट पानी जमा होगा, क्योंकि हमने अपने उस सीवेज का जो कैपेसिटी है वो कभी ये सोच के बनाया ही नहीं कि यहां इतना पानी बरसेगा। अब आप समझिए, इसमें गलती किसी की नहीं होती, प्लानिंग की गलती है। आपने पहले ही अपने आप को तैयार नहीं रखा कि अगर इतना एक्सेप्शन हुआ पानी तो ये कहां जाएगा, सड़कों पे ना जाके कैसे ही नीचे जाएगा, आपको ये पता करना पड़ेगा। मुंबई जैसे शहर में और चेन्नई जैसे शहर में जब हम परेशान हो सकते हैं तो बहुत छोटी-छोटी जगहों की तो हम क्या ही आपके सामने बात करें। डाइंग वाटर बॉडीज। अच्छा, फ्लड्स के लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज होती है, अगर कोई लेक आसपास मिल जाए तो फ्लड उसी में जाके आपको बचा लेगी। पर हमने तो अपने पॉन्ड्स को, लेक्स को भी वहीं पे तो बिल्डिंग बना रखी है हमने अपनी। अब वो पानी आएगा तो हमारी बिल्डिंग से होके ही जाएगा। अभी हमने कुछ दिन पहले ही बात की थी कि हमने अपने लेक्स को भी अर्बन लैंडस्केप में ले लिया, ये हमारा प्रॉपर्टी बोल के। अब फ्लड्स को थोड़ा सा कुशन देते थे ये पॉन्ड और लेक्स के वाटर, अब वो बचे ही नहीं है। If they are not there, the floods are going to enter our homes. Encroachment of the water bodies, जैसा कि हमने आपसे बोला, disposal of garbage without proper planning, ये हम बात कर चुके हैं। क्लाइमेट चेंज बिल्कुल हो रहा है और रेनफॉल रियलिटी है। India's land policy has not helped in managing or controlling the recurrence of ice. What real situation a flood is perhaps making and what is the reality behind the floods. Once we perhaps say and to accept that thing that yes, the floods are these and it is happening, then only we can sit and make policies. ये सबसे बड़ा फेलियर है, इसको हटाना पड़ेगा, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। स्टक हो गया क्या? स्टक हो गया। चलिए, that would be all from my side and उम्मीद है आप लोग को पसंद आया होगा। अगर आया होगा तो इसको जरूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। और आप में से किसी को भी इच्छुक है कि यूपीएससी की तैयारी बहुत अच्छे से करनी है, बढ़िया सा मेंटरशिप सपोर्ट चाहिए, नीचे फॉर्म है, आप उसको भर सकते हैं और हम आपसे फिर अप्रोच कर लेंगे। लास्ट फ्यू लाइन अगेन, अब वो तो फ्लो फ्लो में निकल गया यार, पता नहीं क्या था। Uh, so I was saying that, uh, perhaps this flood zonation is very important. Unless and until we accept the fact that the flood zonation is important, we may not be able to proceed further. 5 सितंबर को क्या है सर? अरे वो तो आपका दिवस है, आपको पता होगा।
तो आपको पता होगा। जय हिंद नचिकेता जी, जय हिंद। तो स्पेशल क्लासेस होती रहती हैं, आप लोग देख सकते हैं। सीएमसी कोड का इस्तेमाल आप कर सकते हैं और जरूर अगर आपको लगे पसंद आते हैं ये सब सेशंस तो जरूर इसको भी स्प्रेड करिएगा। Let me be there for all these things and let this content spread like fire, not like floods I would say, but like fire everywhere. ठीक है, ये टेस्ट सीरीज हमारी चल रही है, अगर जिसको भी इच्छुक है लेने का आप देख सकते हैं। प्रिपरेशन हो गया तो टेस्ट सीरीज में उतर जाइएगा। सीएमसी कोड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Why Unacademy, I think dedicated doubt solving sessions हैं, टॉप एजुकेटर्स हैं जो आपको कंटेंट दे रहे हैं। इस कंटेंट को यूज करिए, क्रैक करिए इस एग्जामिनेशन को बहुत जल्दी से। EduVerse बाबा लिए हो आप, ये क्या है समझे नहीं। प्लस आइकॉनिक, प्लस आइकॉनिक दो तरह का सब्सक्रिप्शन होता है और इस सब्सक्रिप्शन में आप देख सकते हैं कि शायद हम लोग का कोई भी चीज़ होती है जो अब जो भी सेशंस हैं आपको प्लस में मिल जाते हैं। आइकॉनिक में आपको एक एक्स्ट्रा मेंटरशिप सपोर्ट मिलता है एंड बैचेस हमारे स्टार्ट होते रहते हैं, तो आप इसको भी ध्यान रखिएगा, बैचेस चालू होते रहते हैं। जीरो परसेंट ई एम आई में आप ले सकते हैं, तो आपको पूरा पैसा एक बार में नहीं देना है, आप आराम से अपना ई एम आई बना सकते हैं, दो साल का, डेढ़ साल का। प्रोसेसिंग फी भी नहीं है, कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं है, आप आराम से अपना बना सकते हैं। और ये ऑप्शनल कार्निवल का मतलब है कि हमारे यहाँ ऑप्शंस चलते रहते हैं, इसको यूज कर लीजिए। आपको जो भी ऑप्शन लेना है आप उसको चुन सकते हैं और उसको आराम से यूज कर सकते हैं। नोट्स 2.0 जो उनका बहुत वाकई में अच्छा फीडबैक आया है, ये आप लोग तक पहुंच जाएगा जैसे आप सब्सक्राइब करेंगे। और कोशिश करिए कि आप अगर वाकई में तैयारी उस लेवल पे करनी है, अच्छे से करनी है, तो आप इसके साथ भी आगे बढ़ सकते हैं। That would be all from my side. निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है और आप सब बहुत निरंतर हैं। बस एक ही आपसे चेष्टा है और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप निरंतर रहिए। आपको पता भी नहीं चलेगा इस समय कैसे निकलेगा और आपके पास इतना कंटेंट हो जाएगा कि आप वाकई में कॉन्फिडेंट फील करेंगे। बी कंसिस्टेंट, बी निरंतर। That is all I would say. That would be all from my side. Thank you so much, take care, जय हिंद। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा और मिलते।